नमस्कार दोस्तों, Defence News के एक नए एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, भारत 400 किलोमीटर की रेंज वाला सबसे अत्याधुनिक Air Defence System को डेवलप कर रहा है, जो कि बताया जा रहा है s400 का भी बाप होने वाला है। तो चलिए आपको इस Air Defence System से जुड़ी हुई कुछ जानकारी देते हैं और कब तक तैयार होगा ये भी आपको बताएंगे।
तो
अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इंडिया ऐसे खतरनाक Air Defence System को डेवलप कर रहा है जिसकी रेंज 400 किलोमीटर होने वाली है।
और
और यह जो Air Defence System है long range surface to air missile air defence system होने वाला है।
इस
इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि यह जो Air Defence System होने वाला है थ्री लेयर का होने वाला है। इसके साथ ही लॉन्ग रेंज की सरफेस टू एयर मिसाइल को फायर कर सकता है, जिससे दुश्मन के मिसाइल और एयरक्राफ्ट को 400 किलोमीटर तक तबाह किया जा सकता है।
जिस इस
इस Air Defence System का नाम है एल आर एस ए एम, यानी कि long range surface to air missile. इसके साथ ही यह जो प्रोजेक्ट है वो 2.5 बिलियन डॉलर का होने वाला है, जिसमें जिसमें इस Air Defence System को डेवलप किया जाएगा।
जिस।
400 किलोमीटर की रेंज होगी और सबसे अत्याधुनिक तकनीकी से लैस होगा। तो यह है भारत का एक नया Air Defence System. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही comment में जय हिंद जरूर लिखिए।